गुड मॉनिंग मैंट्स आए विलकम यू ओप यूट यूटीब चैनल से मानिया दोड़ेसे इस चैनल पर हम आप लिए लगाता अनुटेसरी वीडियो जर्बोड रटे हैं आज की इस वीडियो हम राज्ताने विस्टेन की प्रप्रेशन करने वाले हमाल काभिल अप्विट की रेखायें उस बिंदु को केंदर मानकर उसके चारह और एक समान रूप से 30 जिसा में त्वर्ण रेखायों द्वरा विक्त कियी है जो उस बिंदू से बाहर की ओर जाती है परंतु एक दानात्मों आवेस के करनाण विदुसरीर रेखायों की जिसा पूर्व के समान ही 30 दिशा में होती है, परंतु इस कैंतर की होड़ निर्देशिन होती है, विद्ःषयत्र रेखा एं किसी बिंदु पर धन परिशन आवेश बरने वाले विद्ःष्र बल्ग की दिशा को वेक्ष़ करती है। यदि विदुसषहत्र रेखाएं सहल रेखी रूप से हो, तो इसके किसी बिंदु पर धन परिषण आवेस पर लगने वाले बल की जिसा इस विदुसषहत्र रेखा तो आप धुरस्रच किया जा सकता है। परन्तु यदि वक्राकार विद्धुत्य रेखाएं उप्लब्ध हों, तो विद्धुत्य रेखा की किसी बिंदु पर धन परिक्षन आवेश पर लगने वाले बल की दिशा, इस बल रेखा की उस बिंदु पर इस पर सेखी दिशा में होगी, इस प्रकार विद्धुत्य रे विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद् गोल से व्रणों आ या एक गोला कार सम्रुप अवेश वित्रण के करने वित्यश्यत्र की है, उस गोले के कंद को कंदर मारं कर्थ, ति एक समाल से खीची हुई प魔 wolves द्वाराविक्त की जाती है, जो कि उस सम्रुप अवेश वित्रयश्यत्र की जती है उस सरल रेखी आवेस वित्रण को अक्स मानकर उसके चारों और खीचे के एक बेड़णा कार आकती में वरताकार रूप से तिज्जे दिसा में विद्धुत सेट्र रेखाओं द्वारा पुदरसित की जाती हैं यदि किसी क्सेत्र में विद्धुत क्सेत्र रेखाऊं को एक समान दूरी वागी समान तर रेखाऊं दोरा प्रदसित किया जाता ही। तो उसे समलुक विदिद्धसेत्र कहा जाता है। अर्थात कुस्क सेत्र में प्रतेग बिंदु पर विद्दु सेत्र की तियूरता नियत होगी परन्तु यती विद्दु सेत्र रेखाएं इस प्रकार वक्रा का रूप से प्रदसित की जाएं तथा उनके मद्दे आपक्सिक दूरी बिंदमिन इस्तानों पर बिंदमिन हो तो पुर्त का मान उच्च होगा, इस एपसोर्ड में हम इस्टडी कर रहे हैं गाउस के नियम का, गाउस का नियम मुलतर किसी बंद से निलगत विदुष्यतर रखाओं की संख्या अर्थाद फ्लक्स को निरुपित करता है, किसे कहते हैं फ्लक्स किसी एक समतल जिसका शेतर फल ये वेक्टर द्वारा पुदर्शित किया जाए यदि उसका अभियुन्यास किस प्रकार का हो कि विद्ध सेत्र रेखाओं और उसके एक्षेत्रफल सदिस के मध्य कौन का मान थीटा है किसी सम्तद सदर के एक्षेत्रफल सदिस को उसक्षेत्रफल के लंबद दिशा में एक विद्ध सेत्र में इस्तिक किसी प्रष्ट से निर्गत विद्ध फ्लक्स का मान दिर्गत कुल रेखाओं की संख्या द्वारा प्रदसित किया जाता है अतर किसी सम्तर प्रष्ट से निर्गत कुल विद्ध सेत्र रेखाओं की संख्या उस प्रष्ट से निर्गत फ्लक्स क किया जाएं तो उस प्रष्ट से निर्गत विद्वत्व्लक्स का मान 5 is equals to e vector dot a vector से प्रदसित के रहता है जिसे हम लिए सकते हैं ea cos theta अर्थाथ किसी प्रष्ट से निर्गत विद्वत्वत्वक्स का मान विद्विसेत्र की त्यूरता उस प्रष्ट के इगत्ति विद्वत्वत्वक्स की अभिविन्यास करता है इस प्रकार विद्वत्वक्स बनगना के लिए 3 हिस्थिआ होगी , जब theta is equal to 90 degree अर्थाथ उस प्रष्ट का तर्व विद्वत्वत्वत्वत्विन्यस का समान उस प्रष्ट का सेत्र फलसदीश विद्धु सेत्र के लंवत अभिविन्यस दोगा, अथर theta is equal to 90 degree होने पर 5, अर्थार flux का मान Ea cos 90 degree रखा जाएगा, cos 90 का मान उता है 0, अतर 5 is equal to 0, अर्थार इस इस्तिति में उस प्रष्ट से निर्गत flux का मान सुन्ने होगा, second condition, जब theta is equal to 0 degree अर्थार, जब वब प्रष्ट विद्धु सेत्र के लंवत इस्तितो और उसका सेत्र फलसदीश विद्धु सेत्र की डिशा के अंदिश हो, तो इस इस्तिती में theta is equal to 0 degree होने पर विद्धु लक्स का मान 5 is equal to Ea cos 5 is equal to Ea प्राफ होता है, क्योंकि cos 0 का मान 1 होत है, third condition में theta is equal to 180 degree हो, तो इस इस्तिती में भी विद्धु सेत्र के लंवत ही ये प्रष्ट इस्तितो होगा, परतु विद्धु सेत्र की तुल्ना में इस प्रष्ट के एक सेत्र फलसदीश एक दूसरे के विप्रिद दिशा में होने के कारण theta is equal to 180 degree पूट किया जाए, तो निर्गत विद्धु फ्रक्स का मान, phi is equal to ea cos 180 degree अर्थाथ ea cos 180 degree का मान, minus 1 होता है, अतो phi is equal to minus ea, यहाँ पर एक बात विशेश तोर से ध्यान देने होगे है, कि यदि धनात्र विद्धु फ्रक्स प्राप्ट होता है, तो इसका अर्थ है, उस प्रष्ट से निर्गत हिए उस फ्रष्ट से विद्धु रखाएं बाहर की ओर निर्गत होंगी, जबकि रिनात्र वख्रफ्लक्स की स्तिती में विद्धु चैत्र रखाएं उस प्रष्ट में एंटर घरेगी, बाहर से अंदर की हो रहेंगी, यह बात विशेश तोर से ध्यान अंदे हैं इस सिथियों में अम ने दिया कि विदुद सेत्र और 430 के मध्यर कौन पर इस那么 निर्गर करता है अतर किसी नियत विदुद सेत्र में अधिक्तम उस एसी निर्गत कुल विदुद फ्लक्स का मान अधिक्तम neo थिए में और अधिता जीरो डीरी हो अर्थाथ जब महप्रश्ट विद्वत सेत्र के लंभत अभिनेस्थ हो तब उससे निर्गत कुल विद्वत्व फ्लक्स रेखाऊं उस प्रश्ट से निर्गत कुल शेत्र रेखाऊं की संख्या का मान अधिक्तम होता है अब हम सेत्र रेखाओं की संख्या के आधार पर विद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् तो किसी बिंदू पर विद्ध से तरकी त्यूरता उस प्रष्ट से निर्गत कुल विद्ध स्विद्ध के मान को उस प्रष्ट के एक से तरकी त्यूरता ये उस्तिति में होगा जब प्रस्ट के प्रतेक बिंदू पर विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद प्रोब्लम है एक दिये हुए विद्धु सेत्र ती उता वाले एक शेत्र में एक शेत्रफन सदीस 5 इंटू 10 की पावर माइनस 3 जे के मिट्री स्वेर दिया वारे अदर इस प्रश्ट शेत्रफन से निर्गत विद्धु सेत्र फ्लक्स की गणना करनी है आए हम सुरू करते है हम जानते हैं कि किसी प्रश्ट एवेक्टर से निर्गत विद्धु सेत्र एवेक्टर का फ्लक्स 5 इस इक वेक्टर डोट एवेक्टर से दिया जाता है जहां हमें दोनों रासिक सदी सुरूप में दी हुई है इसकी यह सदी सुरूप में रखा गया है तो EX IK प्लस EY JK प्लस EZ KK डॉट AX IK प्लस EY JK प्लस EZ KK रिखा जाएगा इस प्लकार के अधिस गुनल को X कंपोनेंट्स को आपस में सीधिर गुना किया जाता है EX AX IK प्लोट IK 1 हो जाता है प्लस EY AY प्लस EZ AZ इस सुत्र का उप्योग करके हम इस S रेक्टर प्लष्ट से निर्गत विद्श्यत्र फ्लस का मान ग्याद कर सकते हैं अधर 5 इस इक्वल टू E वेक्टर डॉट A वेक्टर अधर E वेक्टर का मार्ज 200 IK प्लस 300 JK वोल्ट पर मीटर डॉट प्रोड़क्ट करेंगे स्केलर प्रोड़क्ट करेंगे A वेक्टर के सारा 5 इंटू 10 तो दी पावर माइनस 3 मिट्र स्वेर जेक्ट यहां विट्र सेत्र सदीष में IK और जेक्ट केवल X और Y कंपोनेंट उप्लग दें यहां सेत्र सदीष का केवल Y कंपोनेंट अवलेबल है इसलिए जब हम इने गुणा करेंगे तो X कंपोनेंट को जब आपस में गुणा करेंगे तो इसका X कंपोनेंट 0 है इसलिए 200 multiply with 0 plus 300 multiply with Y कंपोनेंट 5 into 10 to the power minus 3 दोनों में जब कंपोनेंट 0 है इसलिए उसे लिखने के आसकता नहीं है अतर निर्गत फ्लक्स का मान 1500 गुणा 10 की गारत माइनस 3 अतर 1.5 double 0 volt into meter ली सकते हैं अतर दिये गए प्लक्स से निर्गत विद्ध फ्लक्स का मान 1.5 volt into meter से दिया जाएगा यह हमारा दर होगा विद्ध सेथ्र फ्लक्स पर हमारे अगिया numerical में एक balance जो विद्ध सेथ्र के मतिस इस प्रकार व्यवस्ति की उसका आक्ष्ज विद्ध सेथ्र की जिसाने इस्तित है हमें घ्यार करना है कि इस balance से निर्गत पुल विद्ध फ्लक्स का मान क्या होगा हम जानते हैं कि विद्व सेत्र फ्लक्स का मान किसी बंद प्रष्ट से निर्गत कुल विद्व सेत्र रेखाओं की संख्या के बराबर होता है यहां हम यह देख सकते हैं कि इसके S2 प्रष्ट से प्रवेश करने वाली विद्व सेत्र रेखाओं की संख्या इसके S1 सेत्र से निर्गत होने वाली विदुद सेत्र रेखाओं की संख्या के समान है तथा इसके वक्रप्रक्ष्ट S3 से कोई विदुद सेत्र रेखा नहीं बुजर रही है इसके वक्रप्रक्ष्ट से निर्गत विदुद सेत्र का मान दोगा सुने अतर S1 से तर से निर्गर plus 5 1 is equal to E vector dot A vector जहां पर E vector और A vector की जिसा एक समा होने की कारण E A cos 0 degree implies that 5 1 is equal to E A equation number 1 S2 उर्तकात से निर्गत विदुद से रेखाओं की संख्या अर्था विदुद प्रक्स का मान 5 2 is equal to E A cos 180 degree is equal to minus E A प्राप्टोगा 5 2 is equal to minus E A equation number 2 मक्र प्रक्ष्ट S3 से निर्गत विदुद प्रक्स का मान 5 3 is equal to E A cos 90 degree is equal to 0 प्राप्टोगा इस बेड़लाकार बंद प्रक्स से निर्गत विदुद प्रक्स का मान 5 is equal to 5 1 plus 5 2 plus 5 3 is equal to 0 प्राप्टोगा लेकिन competitive exam में इस तरह का solution करने का हमें समय नहीं होता है subject की understanding से आप इस question को sort में sort कर सकते हैं क्योंकि S3 वक्रष्ट से तो कोई विदुद स्यत्र रेखा नहीं गुजर रही है तथा S2 से प्रवेस करने वाली विदुद स्यत्र रेखाएं S1 से बाहर निकल जाती है इस प्रकार इस बंद प्रक्स से निर्गत नेट विदुद स्यत्र रेखाओं की संख्या सुन्ने होगी अतर निर्गत विदुद फ्रक्स का मान होगा सुन्ने विदुद फ्रक्स से संब्दित हमारे अग्रे जुवेरिकल में उचा रहा है कि एक व्रत्तकार सीट जो एक समान विदुद स्यत्र में इस प्रकार रखी गई है कि विदुद स्यत्र का मान यहाँ पर दिया हुआ है और इस वर्ताकार सीट का तल विद्धुत से तीश डिगरी का पॉन बनाता है तो हमें इस वर्ताकार सीट से निरिगत विद्धुत फ्लक्स की गणना करनी है हम जानते हैं कि विद्धुत फ्लक्स फाई का मान E vector और A vector के सदिस बनान से प्राप्त होता है अतर E cos theta सुत्र का उप्योग करके भी इस मान को ग्यार किया जा सकता है जहां theta कौन E vector यानि की वितुषेत्र सदिस और इस वृत्ताकार प्रष्ट के सद्रफल सदिस के मद्य कौन है तो हम यहां देते हैं कि यदि वृत्ताकार प्रष्ट का तल वितुषेत्र सदिस से 30 डिगरी का कौन मनाता है तो face बचा हुआ 90 डिगरी माइनस 30 डिगरी अर्था 60 डिगरी एंगल यहां A वेक्टर और E वेक्टर के मद्य कौन है अर्था वितुषेत्र सदिस और प्रिष्ट के एक सद्रफल सदिस के मद्य कौन होगा 60 डिगरी इस मान को जब प्रतिस्तापिक किया जाता है तो 5 का मान E A cos 60 डिगरी रिखा जाएगा cos 60 डिगरी का मान होता है 1 by 2 E और A दोनों के मान प्रिष्टा पिक किया जाए तो वितुषेत्र का मान 5 इंटु 10 to the power 5 multiply with A जहां पर व्रताकार प्रष्ट की तिर्जय का मान 5 cm दिया हुआ है अतर 5 multiply with R square अर्थाथ 5 इंटु 10 to the power minus 2 square multiply with cos 60 अर्थाथ 1 by 2 लिखा जाए तो यहां आगे गुना करने पर 5 का इस पर होगा 25 multiply with 5 that is 125 multiply with 10 to the power only 1 यहां पर होगा 10 to the power minus 4 यहां पर होगा 10 to the power 5 10 to the power 1 multiply with pi अर्थाथ 3.14 multiply with 1 by 2 अर्थाथ 0.5 इन्हें जब आगे गुना किया जाता है तो हमें यहां पर प्राप्त होगा 625 गुना 3.14 अतर 625 को 3.14 से गुना करने पर हमें आंसर प्राप्त होता है 1.96 in to 10 to the power 3 वोल्ट in 2 मीटर सत्तागार प्रश्ते निर्गत विद्द तफस का मान हमने अभी तक study किया कि आवेस स्वित्रण में किसी भी प्रकार की आवेस की मात्रा हमें सब प्वांटिक रत होती है वो इलेक्रोनों से मिलकर बना होता है वो सतत मात्रा नहीं होती है लेकिन मान लीजिए हम एक नेनो कुलाम में इलेक्रोनों की संख्या का मान ग्याद करते हैं तो एक नेनो कुलाम में इलेक्रोनों की संख्या का मान बहुत अधिक होगा अतर एक बिंदू परिस्तित एक नेनो कुलाम आवेस के कारण किसी बिन्दू P पर विद्धुसेत्र की गणना की जाए इन सभी इलेक्ट्रोनों के कारण अलग-अलग विद्धुसेत्र की गणना करके इस बिन्दू P पर विद्धुसेत्रों के सदिश योग करने पर परिणामी विद्धुस्यत्र सदिस्प्राप्त होगा, परंतु यह एक जटिल प्रक्रिया होगी, इसलिए सामने तोर पर विद्धुस्यत्र की गणना करने के लिए किसी बिंदु आवेश या एक समान आवेश वित्रण को सतत आवेश वित्रण माना जा सकता है इसे आधार मानते हुए हम तीन प्रकार के आवेश वित्रण पर चर्चा करेंगे और उसके आधार पर तीन प्रकार के आवेश कनत्व हम गर्णा के लिए उप्योग में लेते हैं आईए शुरू करते हैं मार दीजिये किसी एक रेखा के अंदिश आवेस वित्रण है उसकी L नंबाई पर रेखिये आवेस वित्रण मान दीजिए एक रेकांक अंदीस समरूप आवेस वित्रित है तो उसकी प्रतेक एकांक लंबाई पर आवेस की मत्रा समान होगी यदि एल लंबाई पर आवेस का मान क्यों है तो एकांक लंबाई पर आवेस का मान रेखिये आवेस गनत्व का मान रेखिये आवेस गनत्व का मान रेखिये आवेस वित्रन पर एकांक लंबाई पर आवेस का मान होता है अतर लेम्णा का मान एल लंबाई पर पुल आवेस का म पान, बटे, एल में से ब्राफ्त होगा अतर रिक्खेया आवेज गनत्व का मात्रख होगा कुलाम मीटर माइनस वन अर्था कुलाम में प्रती मीटर परंदू यदि आवेज किसी प्रष्थव पर या किसी सतर पर एक समान रूप से वित्रित हो या संतत रूप से वित्रित हो तो उस इस्तिती में आवेस गनत्व के लिए प्रिष्टिये आवेस गनत्व पद का उप्योग किया जाता है उस इस्तिती में प्रिष्टिये आवेस गनत्व का मान सिग्मा से वेक्ट किया जाता है सिगना का मान प्रष्टी एक्सेत्र ए पर वित्रित आवेश का मान क्यूँ बटे उस प्रष्ट अलपांस एक्सेत्र फल का मान ए से व्यक्त किया जाता है अतर एकांग प्रष्टी एक्सेत्र फल पर आवेश का मान प्रष्टी आवेश कनत्व जलाता है अतर इसका मात्रप पर मीटर स्वायर किसी त्रियूमी आकृति के संपूर्ण आयतन में आवेश वित्रित हो तो उस इस्तिती में आवेश गनत्व का मान आवेश गनत्व कहा जाता है वहाँ आयतन आवेस घनत्व का मान एकांख आयतन में आवेस की मात्रा द्वारा दिया जाता है इसे रो द्वारा वेक्ट किया जाता है अधर रो इजित वर्टू आयतन अलपांस पर आवेस का मान क्यों बटे उस अलपान्स के आयतन का मान वी से वेक्ट किया जाएगा अधर आयतन आवेस घनत्व कमात्र खुगा कुलाम पर मीटर क्यूब दोस्तों मैं आसा करता हूँ आज की इस वीडियो में डिस्कस किये गए गाउस के नियम उसके अनुप्रियोग विद्धुस्यत्र रेखाओं की दिशा उनकी संदस्ना और विद्धुस्यत्र की तिवता की स्तिती के बारे में जानकारी प्राप्त करते हुए आप इटके अच्छी तरिक्सा में इनका उप्योग कर पाएंगे एसी में आसा करता हूँ आपकी सबता की काम ना करते हुए थैंक्स प्र वाचिव इच्छी प्राप्त की थर्त्व ना काई व्यक्ता की हाँ